उसके बाद हमारे पास है project organization, project organization क्या है? हमारे पास जो external interfaces होगे, internal structure होगा, project का roles and responsibilities होगी, जो भी लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं, उसके, वहाँ पे उसको internal उनकी characteristics क्या है, external characteristics क्या है, उन्होंने project के complete होने तक साथ देना है, या उसके maintenance space के अंदर भी वो responsible है, उनके roles and responsibilities किस हद उसके बाद हमारे पास है managerial process plan, हमारे पास जो process plan है, उसके अंदर कौन-कौन सी जीज है included है, start-up plans है, हमारे पास, हमारे पास, बीजद की हकेन रहे हैं कि हमारे पास जो एक प्रजेक्ट का फेज है उसको कितना बैजेत करना है नेक्स्थ ने फिरो यह इंदर कितना बैजेत क्योंतारी होना है हमारे पास जो final एक project आ रहा है उसके अंदर हमने हर एक budget हमारे पास rough budget आता है तो उसको divide करने का जो काम होता है यहाँ पर managerial staff यह चीज़ कर रहा होता है कि एक-एक aspect में हमने एक step में हमने कितना कितना budget allocate करना है हमारे पास जो control plan है वो किस तरह से काम करेगा तो किस तरह से हमने प्रॉज़क को completion तक control रखना है risk management plan जो है वो किस तरह से हमने use करना है कि उस project के जो risk आते हैं उसके अंदर कोई भी errors आते हैं कोई भी हमारे पास inconsistencies आती हैं उनको किस तरह से manage करना है हमने अपने plan वो किस तरह से end time पे complete करते हूँए उसका closing plan जो है वो तयार करना है किस तरह से वो project को finish करना है उसकेबार हमारे पास technical process plans आते हैं कि हमने जो process के लिए model यूज करना है वो कौन सा use करना है जो process control के लिए method यूज करने हैं, जो tools यूज करने है, technologies यूज करनी है, हमने techniques यूज करनी है, वो कौन सी है हमने infrastructure अगर कोई use करना है तो उसका plan किस तरह सा होगा हमने अगर product की जो acceptance plan है कोई उसका criteria इसके कोई constraint है कि project के अंदर ये चीज होनी चाहिए product के अंदर ये चीज नहीं होनी चाहिए तो उसके plan को हमने follow up रखना है कि हमारा acceptance का जो plan था वो सी को ही meet करे sporting process plans हमारे पास configuration management plan आता है verification और validation है documentation plan है quality assurance plan है कि quality जो guarantee दी गई थी जो desired quality थी वो ही होनी चाहिए quality के standards जो है वो maintain रखने चाहिए quality हमारी load नहीं जानी चाहिए हमारे पास जो reviews हैं जो audits हैं वो project को launch करने से पहले product को market में launch करने से पहले उनको reviews लिये जाए ताकि कोई भी अगर problem आता है तो उसको problem solving की जाए problem को solve करके उसका final result बनाया जाए ताकि हमारे पास वो जो एक final output है वो आस सके उसके बात हमारे पास है कि हमने अगर process के अंदर या product के अंदर कोई भी improvement करनी है तो वो skin basis पे product की improvement plan कैसे तियार करना है उसके बात है हमारे पास सबसे पहले हमने यह देखना है कि अगर हमने product जो है वो desired result हमने obtain कर लिये हैं तो हमने किस तरह से उस product को maintain करना है हमारे पास सबसे है कि हमने सबसे पहले जो main which step हमारे पास जो बनना जिस activity को perform करेगा वो उसके responsibility होगी when we have to do this like हमने planning सबसे पहले करनी है then we have to do हमने सबसे पहले planning करनी है उसके बाद execution करनी है फिर हमने prototyping करनी है एक dummy product launch करनी है dummy product जो हमने launch की है उसमें से देखना है कोई errors आते हैं उसका survey किया जाएगा and then we have to discuss about how we have to do this हमने इन तीन चीज़ों को home, when and how इन तीनों चीज़ों को manage करना है हमने इन तीनों परपसे के लिए जो भी tools जूज करने है methods जूज करने है techniques जूज करनी है हमने जो भी template जूज करना है उसको develop करना है उसके बाद अगर कोई भी उसके अंदर uncertainty है तो उसको देखना है कि उसका level कॉन सा है लोग लेवल की जो uncertainties होंगी उनको हम इंग्नोर कर सकते हैं अगर कोई भी high risk factor आता है तो इसको इंग्नोर नहीं किया जा सकता इसके पात हमें देखना है कि directing and managing project पर हमने जो project का work है इसको किस तरह से direct करना है और manage करना है हमारे पास यह है कि involved हो रहा होता है managing and performance दे work describing project management plan सबसे पहले जो मने project management plan तियार किया था ना हमने उससे comparison करना है कि हमारे पास जो एक plan था कि हमने इस time period में यह काम कर रहे होना है क्या हम अब वही काम कर रहे हैं या अपने deadline से पीछे चल रहे हैं हमारे पास जो majority time or money spent होती है वो हमारी execution phase में होती है so we have to take care about the budget budget exceed नहीं करना चाहिए we have to meet the deadline so we have to take care about the time and money both both things are important the application area हमारे पास जो है project कर डारेक्ली वो इफेक्ट कर रहा होता है project execution पे क्यूंकि हमारे पास projects जो है project की वो हमारे पास execution phase में create हो रही होती है project execution हमारे पास tools और techniques सबसे पहले हमारे पास कौन सा है expert judgment करता है expert can help project managers and their team make many decisions related to project execution हमारे पास जो experts होंगे उनको वो चीज़ चेक करवाई जाएगे वो IT product manager जो होंगे उनकी help करेंगे बहुत सारे decisions लेने में उनकी कोई भी उनमें errors आ रहे हैं कोई भी decision problem create कर रहा है तो वो problem solving में उनकी help करेंगे meetings है हमारे पास meetings allow people to develop relationship pick up important हमारे पास meetings इसलिए conduct की जाती है कि बहुत सारी brainstorming होगी हमारे पास एक बहुत सारे different ideas collect होंगे उस problem को solve करने के लिए कोई भी हमारे पास problem है उसको resolve करना है तो different minds कोई कथा करना is a better option हमारे पास best option यहीं है कि brainstorming की जाए brainstorming में यहीं होगा कि बहुत सारे ideas generate होंगे so that we can easily choose the best option project management information systems हमारे पास hundreds of project management software products available है market के अंदर बहुत सारी organization ऐसी है जो इनको follow up कर रही है हमारे पास internet पे बहुत सारे से materials मौजूद है material हैं जिनसे हम comparison कर सकते हैं हम उनसे help ले सकते हैं किस तरह से हमारा जो project है वो किस तरह से market के अंदर इन हो के कितने percent unique होगा तो उस चीज़ को हम सब्सक्राइब कर सकते हैं मैंने शक्राइब कर सकते हैं मैंने शक्राइब कर सकते हैं monitoring and controlling project work सबसे पहले हमारे पास क्या है कि एक चीज़ इंसान को जहन में रखनी चाहिए कि when you are developing a project you have to get ready about the changes changes तो हमारे पास inevitable हैं आपने changes के लिए always ready रहना है इसको आप ignore नहीं कर सकते किसी भी condition में so it's important to develop and follow a process to monitor and control changes आपके पास कोई भी changes आती हैं तो changes पे कभी भी ignore नहीं करना आपने changes को आप decline नहीं कर सकते changes के लिए always welcome करना है project के जो monitoring करनी है उसमें data को collect करना है या performance को manage करना है तो उन सब चीजों का भी हमने दोबारा comparison करना होता है monitor करना है जो भी चीजे material कहीं और से हम information है collect कर रहे हैं तो उसकी authenticity चेक करनी है कितने percent उसमें चीजें authentic है वहां के चीजें आपने देख ली है performance कैसी है baseline एक develop कर दी जाती है baseline हमारे पास क्या है approved project management plan plus approved changes baseline के अंदर हम जो भी project की approved हमारे पास project management plan की चीजें हैं जो done हो गई है और जो changes आई हैं वहां पर discuss होंगे हमारे पास configuration management है configuration management इस चीजें को ensure कर रहा होता है कि हमारे पास make sure कर रहा होता है कि उसके अंदर कोई भी ऐसी चीजा नहीं होनी चाहिए जो project में required नहीं है कोई भी ऐसी चीजा ही होनी चाहिए जो project में required थी और वो plan के अंदर discuss नहीं की गई थी, तो उसके अंदर all हो characteristics included होनी चाहिए जो हमारे पास project के अंदर required है, configuration management plan हमारे पास एक documented form होता है, requirements का, हमारे पास जो भी controls है, उनका, जो भी changes है, उनका, जो भी record है, जो भी हमारे पास रेपोर्ट की चेजिस हैं उस चीजों का एक हमारे पास audit की audit को verify करने के लिए conformance की हमारे पास requirement का पूरा criteria होता है अच्छा जी इसमें हमने successfully इन चीजों को discuss किया है हमने बहुत सारी चीजों को देखा है जिसमें से हमने project की summary देखी है हिए project की किससे requirement gathering करी है वो देखनी है project के life cycle किस स्थरह से successfully complete करना है वो देखा है हमने किसस्थरह से अपने project को accurately efficiently लुड़ेशनी मार्केट में launch करना है और अपने competitive से उसको उचा रखना है हमने project integration management में देखा है कि project charter क्यों develop होता है project management plan क्यों develop होता है हमारे पास जो project की configuration management का plan होता है वो क्यों develop किया जाता है project के stakeholders कौन होते हैं project के अंदर किस तरह से roles and responsibilities assigned की जा सकती है किस project के अंदर कौन से tools और techniques को use किया सकता है हमने उसके बाद हमने देखा है कि किस तरह से हमने project को plan को audit करना है किस तरह से changes के लिए acceptable रहना है किस तरह से हमने project को close करना है और final अपनी destination तक पहुँच के successful end result को obtain करना है Thank you so much